लीला क्रमांक चार सौ उनतालीस, महादाईसा को द्वारावती गमन पर विधि समझाना। एक बार कटक देवगिरी प्रांत से यात्रियों का समूह अर्थात जत्था द्वारावती की यात्रा पर निकला। इस समाचार को सुनकर दादोस ने महादाईसा को द्वारावती की तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए तैयार करते हुए समझाया और कहा, रूपे, कटक देवगिरी से द्वारावती जाने वाले यात्रियों में बहुत से अपने ही परिचित लोग हैं, इसलिए तुम भी वहां जाने के लिए तैयार हो जाओ। इस पर महादाईसा ने कहा, ना दादो, रास्ते में खर्च के लिए मेरे पास कोई पैसे नहीं है। तब दादोस ने कहा, इसके लिए तुम चिंता मत करो, उसकी सारी व्यवस्था हो जाएगी। इस पर महादाईसा ने कहा, भगवान से आज्ञा तो लेनी होगी। दूसरे दिन प्रातःकाल के समय श्री चक्रधर स्वामी महाराज की पूजा अर्चना हो जाने के बाद महादाईसा भगवान के पास आई। भगवान के चरणों को स्पर्श कर उसने उन्हें दंडोत प्रणाम किया और विनम्र होकर वहां पास बैठ गई। फिर उसने प्रार्थना करते हुए स्वामी से कहा, भगवान, मैं द्वारावती के तीर्थ पर जाना चाहती हूँ। इस पर sarvadnya श्री चक्र स्वामी महाराज ने कहा, भाई, तीर्थ क्षेत्र, व्रत, दान आदि देवता अमोचक। माता, देवताओं से संबंध रखने वाले तीर्थ क्षेत्र, व्रत और दान आदि के करने से जीव को संसार के बंधन से मुक्ति नहीं मिलती। parmeshwar सन्निधान मोचक, parmeshwar के सन्निधान में रहकर उनके सेवा दास्य करने से मुक्ति मिल सकती है। इस प्रकार sarvadnya श्री चक्र स्वामी महाराज ने विस्तार से parmeshwar के अनन्य व निष्काम भक्ति से संबंध रखने वाली बातें समझाई। इस पर भगवान ने उसे समझाते हुए कहा, श्री कृष्ण भगवान के समय की वह द्वारका नगरी भी वहां नहीं है, भगवान श्री कृष्ण भी वहां नहीं है। इस समय वहां जो नगर है उसे वज्र राजा ने बनवाया था। द्वापर में भगवान श्री कृष्ण ने माया का शरीर त्याग दिया तो समुद्र का जल चारों ओर फैल गया। उस समुद्र के पानी में द्वारका नगरी जलमग्न हो गई। उस समुद्र के बाहर जो तटवर्ती प्रदेश है वहां पर भगवान श्री कृष्ण की स्मृति में एक मंदिर बनाकर वहां श्री कृष्ण मूर्ति की प्रतिष्ठा की गई है। अब तो वहां उस समय का कुछ भी शेष नहीं है, तो इसलिए वहां जाने से तुम्हें क्या मिलेगा।
भगवान के समझाने के बाद महादाईसा दादोस के पास गई और उसने उसे सारी बातें बता दी। इस पर दादोस ने उसे दोबारा भगवान के पास भेजा। वह फिर भगवान के पास आई और उसने कहा, भगवान, दादोस मुझे कह रहे हैं तो इसलिए मैं एक बार वहां जाना चाहती हूँ, अतः आप मुझे आज्ञा दें। तब भगवान ने सोचा कि अब यह रुकेगी नहीं, इसलिए उन्होंने अनुज्ञा देते हुए कहा, माता, वहां तुम जब जाओगी तो तुम्हारे साथ जाने वाले लोगों में से कोई किसी तरफ जाएगा तो कोई दूसरी तरफ। अब तुम वहां जा ही रही हो तो तुम उस स्थान पर जाना जहां श्री चांग देव राउल की पाताल गुफा है। वहां दो गुफाएं हैं, उनमें से एक का मुख उत्तर दिशा की ओर और दूसरी का पूर्व दिशा की ओर है। उन गुफा स्थानों पर जाकर तुम वहां उन्हें अवश्य नमस्कार करना। वहां जल का सिंचन करके रंगोली तैयार करना। उस गुफा के द्वार पर यदि कोई पुरुष बैठे होंगे तो उनसे बातचीत करके उनसे कुछ पूछना। इस पर महादाईसा ने कहा, अच्छा जी। फिर वह भगवान को दंडवत प्रणाम करके वहां से चल पड़ी। महादाईसा चल पड़ी। लीला का हेतु। महादाईसा को parmeshwar की अनन्य और निष्काम भक्ति करने का मूल रूप में अधिकार तो है, पर अभी ज्ञान प्राप्त होने का समय नहीं आया। पूर्व जन्मों के विकल्प दोष की अयोग्यता के कारण parmeshwar के सन्निधान में होकर भी वह बाधा उत्पन्न कर रही है। कर्मराटी के कार्यों में संलग्न की चेष्टा कार्य कर रही है। वेदवंत और बोधवंत को संलग्न का चेष्टकत्व रहता है। महादाईसा को अभी तक तो parmeshwar के प्रति वेद है, उसे अभी बोध नहीं हुआ, इसलिए तो वह मास उपवास करती है। संलग्न उसे चेष्टकत्व अर्थात प्रेरित करके आगंतुक कर्मों को अनारब्ध और अनारब्ध को प्रारब्ध करने में सहयोगी बनाता है। श्री चक्रपाणी भगवान के गुफा स्थानों पर जाने का भगवान ने आदेश इसलिए दिया कि उन स्थानों पर भगवान का संबंध है। उन स्थानों की याद आएगी और वहां उसे महादेव मुनि मिलेंगे। जहां श्री चक्रपाणी भगवान की गुफाएं हैं, उन्हें देखने की ही भगवान ने आज्ञा दी है, इसके विपरीत नमस्कार करने की नहीं, क्योंकि किस स्थान पर भगवान ने संबंध दिया है यह निश्चित नहीं है। वहां जाने से भी महादाईसा को पुण्य प्राप्त होगा, यह भगवान का प्रमुख हेतु था।
इस लीला में भगवान ने आचार परक विधि को स्पष्ट किया है। अंक लीला का हेतु दोबारा से। महादाईसा को parmeshwar की अनन्य और निष्काम भक्ति करने का मूल रूप में अधिकार तो है, पर अभी ज्ञान प्राप्त होने का समय नहीं आया। पूर्व जन्मों के विकल्प दोष की अयोग्यता के कारण parmeshwar के सन्निधान में होकर भी वह बाधा उत्पन्न कर रही है। कर्म राहटी के कार्य में संलग्न की चेष्टा कार्य कर रही है। वेदवंत और बोधवंत को संलग्न का चेष्टकत्व रहता है। महादाईसा को अभी तक तो parmeshwar के प्रति वेद है, उसे अभी बोध नहीं हुआ, इसलिए तो वह मासोपवास करती है। संलग्न उसे चेष्टकत्व अर्थात प्रेरित करके आगंतुक कर्मों को अनारब्ध और अनारब्ध को प्रारब्ध करने में सहयोगी बनाता है। श्री चक्रपाणी भगवान के गुफा स्थानों पर जाने का भगवान ने आदेश इसलिए दिया कि उन स्थानों पर भगवान का संबंध है। उन स्थानों की याद आएगी और वहां उसे महादेव मुनि मिलेंगे। जहां श्री चक्रपाणी भगवान की गुफाएं हैं, उन्हें देखने की ही भगवान ने आज्ञा दी है, इसके विपरीत नमस्कार करने की नहीं, क्योंकि किस स्थान पर भगवान ने संबंध दिया है यह निश्चित नहीं है। वहां जाने से भी महादाईसा को पुण्य प्राप्त होगा, यह भगवान का प्रमुख हेतु था। इस लीला में भगवान ने आचार परक विधि को स्पष्ट किया है। अंक लीला क्रमांक चार सौ उनतालीस यहाँ संपूर्ण होती है। जय श्री चक्रधर महाराज की। लीला क्रमांक चार सौ चालीस, चार सौ चालीस, उमाइसा को साथ जाने के लिए कहना। महादाईसा के वहां से चले जाने के बाद sarvadnya श्री चक्र स्वामी महाराज ने उमाइसा से कहा, मासोपवास करने वाली उमाई, तुम्हारा साथ देने वाली महादाईसा द्वारावती में जा रही है, तो तुम भी उसके साथ यात्रा पर चली जाती। इस पर उमाइसा ने कहा, भगवान मैं नहीं जाऊंगी, मैं तो आपके सन्निधान में रहकर आपके सेवा दास्य करूंगी। तब भगवान ने पुनः कहा, इस समय तो हम तुम्हें जाने के लिए कह रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में तुम पश्चाताप करती हुई कहो कि मैं चली जाती तो अच्छा होता। ऐसा कहने पर भी वह महादाईसा के साथ नहीं गई। सारा दिन बीत जाने के बाद जब वह अपने निद्रा स्थान पर गई तो रात को रोते हुए महादाईसा को याद करके कहने लगी, तू मेरा साथ देने वाली थी, हम दोनों ही मासोपवास करती थी, दोनों साथ साथ भिक्षा के लिए जाती थी। इस प्रकार उसे याद करते हुए ऊंचे ऊंचे महादाईसा उमाइसा रोने लगी।
प्रातःकाल हो जाने के बाद वह भगवान के पास आई और उन्हें दंडोत पर, पर प्रणाम करके कहने लगी, भगवान, महादाईसा मेरी बचपन की दोस्त है, उसके बिना यह यहाँ रहना मुझे कठिन लग रहा है। तब भगवान ने कहा, उमाई, हमने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम उसके साथ चली जाओ, नहीं तो बाद में तुम रोवोगी और पीछे भागोगी। इस पर उमाइसा ने स्वामी से कहा, भगवान, मैं तो अवश्य जाऊंगी, यह मेरा निश्चय है। तब स्वामी ने कहा, अब तो एक रात का अंतर पड़ गया है, वह तुम्हें कैसे मिलेगी? इस पर उमाइसा ने कहा, भगवान, मैं तेज गति से चलकर एक रात का अंतर तो पूरा कर लूंगी। इस पर स्वामी ने कहा, उमाई, हम तुम्हारे वहां जाने का प्रबंध करते हैं, चिंता मत करो। उसी समय भगवान ने नाथोबा और मार्तंड को बुलाया। उन दोनों को भगवान ने कहा, तुम दोनों उमाइसा को साथ लेकर जाओ और इसे महादाईसा के साथ द्वारका की यात्रा पर मिला दो। भगवान की आज्ञा लेकर वे तीनों वहां से उसी दिन चल पड़े और रात तक महादाईसा के पास अगले मुकाम पर पहुंच गए। दूसरे दिन वे दोनों वहां से वापस जाने के लिए चल पड़े और शाम तक भगवान के पास पहुंच गए। उन्होंने भगवान से कहा, भगवान, हम दोनों उमाइसा को महादाईसा के पास छोड़ आए हैं। लीला का हेतु भगवान ने महादाईसा की सुरक्षा के लिए उमाइसा को वहां पहुंचाया है। parmeshwar सदैव जीव का भला ही सोचते हैं, इष्ट ही सोचते हैं, अनिष्ट नहीं सोचते। भगवान ने उन दोनों की भलाई के लिए यह कार्य किया, क्योंकि उन दोनों को ही अभी तक भगवान से ज्ञान और अनुसरण प्राप्त नहीं हुआ था। अतः उमाइसा का मन अशांत हो जाता, इससे अनिष्ट भी संभव हो सकता था। यह लीला अवर साधन का अधिकार देने वाली है। इसमें समझदारी और सूझबूझ की झलक मिलती है। अंक लीला का हेतु दोबारा से। sarvadnya श्री चक्रधर महाराज ने महादाईसा की सुरक्षा के लिए उमाइसा को वहां पहुंचाया है। parmeshwar सदैव जीव का भला अर्थात इष्ट ही सोचते हैं, अनिष्ट कभी नहीं सोचते। भगवान ने उन दोनों की भलाई के लिए यह कार्य किया, क्योंकि उन दोनों को ही अभी तक भगवान से ज्ञान और अनुसरण प्राप्त नहीं हुआ था। अतः उमाइसा का मन अशांत हो जाता, इससे अनिष्ट भी संभव हो सकता था। यह लीला अवर साधन का अधिकार देने वाली है। इसमें समझदारी और सूझबूझ की झलक मिलती है। अंक लीला क्रमांक चार चार शून्य यहाँ संपूर्ण होती है।